हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका मेरे चैनल Nayipuranirecipes में। आज मैं आप सबके लिए सूरन या ol ki sabji की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेकर के आई हूँ। इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसके बहुत सारे नाम हैं, जिमीकंद, ओल, सूरन, यम। आप किस नाम से बुलाते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जैसे इसके नाम अनेक हैं ना, इसके फ़ायदे भी अनेक हैं, तो ज़रूर खाइएगा, ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरह से बना करके, इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो आपके गले में खुजली खराश कुछ भी नहीं होगा और बच्चे बड़े सभी मांग करके खाएंगे, खुश होकर के खाएंगे। और कहीं कहीं तो इसे दिवाली पे स्पेशली बनाया जाता है। अगर आपके यहाँ भी बनता है तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ना ओल को बढ़िया से धो लेंगे छील करके, और इसको इस तरह से स्लाइसेस में मैंने कट करके ले लिए हैं। तो ये वजन में 500 ग्राम ओल था, इसको इस तरीके से मैंने काट करके ले लिया है सबको। अब इसे एक बड़ा सा बर्तन में निकाल लेंगे और इसके बाद इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे। साथ ही इसमें एक चम्मच हल्दी डाल देंगे। तो ये पीसी हुई हल्दी है, आप चाहे तो इसमें हल्दी का पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू का रस, जिससे कि आपके गले में खुजली खराश कुछ भी नहीं होने वाला है। इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो, तो आधा नींबू को इस तरह से निचोड़ करके इसके बीज को अलग कर देंगे और इसको डाल देंगे। अब क्या करना है ना, इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। इसको इतना बढ़िया से मिक्स करना है कि जितने भी ये पीसेज हैं ना, जितने भी स्लाइसेज है ओल के, सबके ऊपर से ये हल्दी, नमक और नींबू की बढ़िया सी कोटिंग हो जानी चाहिए। तो इस तरह से भी आप इसको सेक करके मिला सकते हैं। तो देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी कोटिंग हो गई। अब इसे ढक करके हम रेस्ट के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कितने सारे इसमें से पानी छूटे हैं। आप देखिए बहुत सारा पानी इसमें छूटता है, जो इसमें नमक, नींबू और ये सब डाल करके रखे थे ना, हल्दी, तो इसमें बहुत सारे पानी छूट जाते हैं नमक डालने से। और इससे क्या होगा ना, इस पानी को हम निकाल करके फेंक देंगे। इससे जो गले में जो खुजली खराश होता है ना ol ki sabji खाने से, वो आपको बिल्कुल भी नहीं होगा अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो। इसके सारे पानी मैंने निकाल दिए हैं। अब यहाँ पे कढ़ाई को पहले अच्छे से गर्म कर लेना है। बढ़िया से जब कढ़ाई गर्म हो जाए इसमें डाल देंगे सरसों का तेल और तेल को भी अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद इसमें एक एक करके सारे जितने भी ओल के स्लाइसेज हैं सबको जितना एक बार में आ सकता है उतना आप कढ़ाई में डाल लें और कुछ देर के लिए इसको अच्छे से हम पकने देंगे और हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। थोड़ी देर के बाद इसे हम पलट देंगे और ऐसे ही अलट पलट करते हुए इसको सुनहरा कलर आने तक बढ़िया से हम फ्राई करके ले लेंगे। और आप देख सकते हैं जब इस तरह से ये हो जाए ना फ्राई, तो इसको हम निकाल लेंगे और हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है, तो इस तरह से फ्राई हो जाएंगे। और ये लगभग पक चुके हैं, एटी टू नाइन्टी परसेंट पक चुके हैं ये। अब इसके लिए ग्रेवी तैयार करेंगे। तो मैं इसमें सरसों वाली ग्रेवी बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने चार चम्मच सरसों लिया है, पीली वाली सरसों, और साथ ही इसमें डाल देंगे आधा चम्मच काली मिर्च और साथ ही इसमें एक चम्मच साबुत धनिया डालेंगे और पाँच से छः सूखी लाल मिर्च डाल देंगे, या फिर आप अपने टेस्ट के हिसाब से जितना तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप मिर्ची ले सकते हैं। थोड़े से लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर दें। और साथ ही इसमें हल्दी डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके रोक रोक करके चलाना, इसे अच्छे से हम पीस लेंगे, इसका बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मसाले बहुत अच्छे से पीस चुके हैं। तो चलिए फटाफट से इसकी ग्रेवी बना लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए जिस तेल में मैंने ओल को फ्राई किया था उसी तेल में थोड़े से सरसों के दाने डाल देंगे और इसको अच्छे से चटकने देंगे। इसके बाद इसमें पीसे हुए मसाले डालेंगे और मिक्सी जार को भी धो करके डाल देंगे ताकि कुछ भी इसमें मसाला वेस्ट ना जाए।
और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, जिससे बहुत अच्छा सा कलर आएगा इसमें। आप डालना चाहे तो डालें या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे ढक ढक करके बीच में चलाते हुए तब तक भूनना है जब तक कि मसाले में से अच्छे से तेल न छूट जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाले ने बहुत अच्छे से तेल छोड़ दिया है, कलर भी कितना अच्छा सा हो गया, मतलब मसाले भून करके रेडी है, बहुत अच्छे से मसाले भून गए हैं। तो अब इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और साथ ही इसमें अब ऐड करेंगे पानी। तो पानी आपको अपने हिसाब से डालना है, जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी डाल लीजिएगा। और इसके बाद इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें बढ़िया सा उबाल आने देंगे। अब इसमें ओल को ऐड कर देंगे और इसे दो तीन मिनट के लिए हम ढक करके मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे, क्योंकि बहुत अच्छे से पके हुए हैं, बस थोड़ा सा ग्रेवी के साथ में पकाना है जिससे कि ग्रेवी का मसाले का स्वाद इसमें अच्छे से आ जाए। और ये लीजिए बहुत ही स्वादिष्ट एंड healthy ये सब्जी बन करके तैयार है। इसे आप रोटी या चावल के साथ गर्मा गर्म सर्व करिए। और सर्व करने से पहले इसमें थोड़ा सा नींबू का रस जरूर निचोड़िएगा, जिससे कि और अच्छा स्वाद आएगा इसका। बनाइए, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए। Thank you, take care, bye bye.